पौष पूर्णिमा पर महंत की तबीयत खराब होने से नहीं निकली पदयात्रा,कार से मंदिर पहुंचे महंत, मां भक्तों ने लगाए जयकारे। 24 फरवरी को भरेगा महाकुंभ। आप देख रहे हैं डूंगरपुर ख़बर फास्ट न्यूज चैनल। चैनल को सब्सक्राइब करें एवं खबर को लाइक जरूर करें। डूंगरपुर जिले में पौष पूर्णिमा के मौके पर साबला हरि मंदिर से बेनेश्वर धाम तक पाँच किलोमीटर की पदयात्रा महंत अच्युतानंद महाराज की तबीयत खराब होने से टालनी पड़ी। हालांकि महंत कार बेनेश्वर धाम पहुंचे और राधा कृष्ण मंदिर में पूजा अर्चना की, वही धर्मसभा को संबोधित किया। इस दौरान मां भक्तों के जयकारों से धाम गूंज उठा। पौष पूर्णिमा पर आज गुरुवार सुबह होते ही महापदयात्रा का आयोजन होना था, लेकिन महंत अच्युतानंद महाराज की तबीयत खराब होने से पदयात्रा की जगह वे कार से ही बेनेश्वर धाम पहुंचे। वही हजारों माव भक्त जयकारे लगाते हुए सीधे ही बेनेश्वर धाम पर आए। धर्म ध्वजाएं और जयकारों के बीच माव भक्तों ने मंदिरों में दर्शन किए। महंत ने राधा कृष्ण मंदिर में पूजा अर्चना की, महाआरती उतारी गई और भक्तों को आशीर्वाद दिया। वहीं कई भक्तों ने त्रिवेणी संगम में पवित्र डुबकी लगाकर मंदिरों में दर्शन किए। वहीं अगले महीने तक बेनेश्वर धाम पर भक्तों की भीड़ रहेगी। इधर इस मौके पर बेनेश्वर धाम पर धर्मसभा का आयोजन हुआ। धर्मसभा को महंत अच्युतानंद महाराज ने संबोधित किया और मां भक्तों को धर्म की राह पर चलने का संदेश दिया। इस मौके पर पूर्व मंत्री व विधायक महेंद्रजीत सिंह मालविया, उद्योगपति नारायण लाल ओडा, पूनमचंद पटेल ओडा सहित मौजूद रहे।